नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई video में। अब भाई गाड़ी लेते समय एक चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहती है और जो आपकी आंखों को 24 घंटे दिखाई देगी वो है भाई गाड़ी का कलर। सो गाड़ी का कलर काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है नए बायर्स को, पुराने बायर्स को, किसी भी बायर को। सो आज की इस video में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि मैंने अपनी टियागो का White Colour क्यों choose kiya, क्या क्या इसके बेनिफिट्स है। अब एक डेढ़ साल इसको ऑन करते करते हो गया तो भाई White Colour के रियल में कुछ कुछ बेनिफिट्स जो हैं वो मेरे सामने निकल करके आए हैं। वैसे तो किसी भी गाड़ी का जो कलर है वो अपना सब्जेक्टिव मैटर हो सकता है। For example red colour, white से हटके जो रेड कलर की पोलो आती, कोई भी कार आती है टियागो, वो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। उसके बाद ब्लैक कलर की स्कॉर्पियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। वैसे सारे कलर अच्छे लगते हैं अपने आप में, हर कलर का इम्पोर्टेंट, लेकिन white colour has their own benefit, कुछ स्पेशल बेनिफिट White Colour के होते हैं, तो वो मैं आपको इस video में बताता हूँ। सो, सबसे पहला बेनिफिट जो मुझे लगा, आ, ऐसे नहीं, थोड़ा सा गाड़ी को दिखा करके ही आपको बताते हैं। सो गाइज़, अब हम वाइड एंगल से शिफ्ट हो चुके हैं अपने नॉर्मल वाले एंगल में। इसमें क्लैरिटी थोड़ी सी ज़्यादा आती है क्योंकि सो, आप गाड़ी को देखें और पहली चीज़ White Colour जो है मुझे देखने में अच्छा लग रहा है। बाकी गाड़ियों से किसी भी बाकी कलर से किसी भी मुकाबले कम ये कलर नहीं लगता। इससे पहले मैंने ग्रे कलर choose kiya था, अब ग्रे कलर सिलेक्ट कर लिया। और जिस दिन बुकिंग लेने, मतलब कि जैसे मुझे क्या गाड़ी में वेटिंग वेटिंग ऐसा कोई मैटर का सामना करना नहीं पड़ा, क्योंकि जैसे आज गाड़ी बुक करी, कल ही अगले दिन मुझे शोरूम में रखी की रखी मिल गई थी, तो उसमें ये वाली दिक्कत आई नहीं थी, तो मेरे पास चॉइस थी, ठीक है। सो एकदम डिलीवरी के टाइम पे मैंने White Colour choose kiya. तो आ, सबसे पहली चीज़ जो उन्होंने बताई थी कि भाई ये जो White Colour है ये लो मेंटेनेंस कलर होता है। सो बिल्कुल सही बात है, लो मेंटेनेंस कलर होता है, लेकिन उसकी कुछ नियम व शर्तें हैं, वो आप थोड़ा सा जान लें ध्यान से। तो ये जो आप White Colour देख पा रहे हैं, this is actually not pure white, ये एक्चुअली प्योर वाइट नहीं है, इसे परलेसेंट वाइट टाटा बोलता है। और परलेसेंट वाइट एक्चुअल में भी कलर है। वैसे डेटोना ग्रे ये वो आगे कलर्स के नाम के आगे प्रीफिक्स तो लगा देते हैं बहुत सारे, लेकिन उनमें से ये जो परलेसेंट वाइट है, परलेसेंट का मतलब क्या, थोड़ी सी चमक जो रहती है White Colour में वो ये लगता है। सो एक बार गाड़ी का एक्सीडेंट हो चुका है एंड White Colour इधर से रीपेंट हुआ है, सो इसके जो मेंटेनेंस कॉस्ट है एक्चुअल में उतनी कम नहीं रहती अगर आप गाड़ी को रीपेंट करवाना चाहें कहीं पर कुछ भी, बिकॉज ऑफ दी, क्योंकि ये रेगुलर White Colour नहीं है, इसमें आपको साथ ही साथ जो चमक आती है White Colour के अंदर वो भी देखने को मिलती है। हाँ, लेकिन बाकी कलर जैसे रेड, ग्रे और blue and whatever black वगैरह जो भी जितने भी कलर हैं उनसे थोड़ी सी कम ही आपको White Colour में मेंटेनेंस देखने को मिलेगी, लेकिन उतनी भी नहीं कि एकदम ऑलमोस्ट फ्री हो जाए, लेकिन हाँ देखने को मिल जाती है। एंड ये रियली में एक थोड़ा सा बेनिफिट है, लेकिन थोड़ा White Colour मतलब किस टाइप का है आपका उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगला बेनिफिट ये है कि जो White Colour होता है ये आपके नॉर्मल छोटे मोटे हल्के फुल्के जो गाड़ी में स्क्रैचेस रहते हैं उन्हें हाइड कर देता है। एंड साथ ही साथ जो छोटे मोटे हल्के फुल्के डेंट पड़ गए हैं ना वो एकदम इसमें से रिफ्लेक्ट हो हो करके नहीं आते, क्योंकि जब भी गाड़ी पर लाइट पड़ती है किसी चीज़ की तो गाड़ी उतना ज़्यादा रिफ्लेक्ट नहीं करती। मोस्ट ऑफ द केसेस में गाड़ी अपने आप मतलब कलर्स को एब्जॉर्ब करती है। अब जैसे देख सकते हैं यहाँ पर ये सनसेट हो रहा है, इसका पूरा रिफ्लेक्शन गाड़ी के ऊपर जा रहा है, बट इतना ज़्यादा गाड़ी रिफ्लेक्ट नहीं कर रही है। तो अभी मैं थोड़ा सा ये बढ़ा देता हूँ ब्राइटनेस, ये देखिए आप, दिस इज़ एक्चुअल. एंड गाड़ी उतना ज़्यादा रिफ्लेक्ट नहीं कर रही है। और कई मामलों में जैसे अगर आप पास से देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर ये छोटा सा एक डस्ट पार्टिकल था, ये देखिए यहाँ पर जस्ट पास में अगर आप देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर हल्के हल्के डस्ट पार्टिकल, एंड अगर आप देख पा रहे हों तो ये देखिए छोटा सा स्क्रैच है, एंड ये स्क्रैचेस हैं, एंड ये अब बम्पर में भाई हल्के फुल्के थोड़े बहुत स्क्रैच तो लग ही जाते हैं। यहाँ पर आप मिरर में भी देखेंगे तो ये हल्के फुल्के स्क्रैचेस हैं, लेकिन ये स्क्रैचेस White Colour में इतने ज़्यादा विजिबल नहीं होते हैं। तो ये एक White Colour का काफ़ी बड़ा बेनिफिट है। अब पीछे की तरफ से अगर आप देख रहे होंगे, अभी दूर से देखें एकदम, मतलब पास से तो दिख ही जाएगा हर चीज़, लेकिन दूर से देखेंगे नहीं, मतलब इतना ज़्यादा वो नहीं लगता है। ये जो आप अगर देख पा रहे होंगे ये तो एक धागा है छोटा सा, तो इतना बड़ा तो खैर दिखेगा, लेकिन पास से अगर अब आप जाके देखें तो ये देखिए स्क्रैचेस, ये गाड़ी पीछे से सिस्टर को सिखाते समय ठुकी थी। सो, इतने इसमें हल्के फुल्के स्क्रैचेस एंड White Colour में ये आपको स्क्रैचेस नहीं दिखते हैं। एक बार डेंट्स का क्या मैटर है वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं साइड में कहीं पर डेंट आपको लग रहा है कि इस गाड़ी में होगा, नहीं है ना? लेकिन एक्चुअल में अगर आप जब यहाँ पर देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर डेंट भी छोटा सा पड़ा हुआ है डोर साइड पे। तो ये White Colour के कुछ बेनिफिट हैं। अगला बेनिफिट इसी से रिलेटेड है कि आपको White Colour पर इतनी ज़्यादा डस्ट चिपकती हुई नहीं देखेगी। अगर आप इमरजेंसी में गाड़ी गंदी सी भी लग रही है तो फटाफट गाड़ी उठाओ और चलो। गाड़ी साफ़ करने का टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन गाड़ी उठाओ और चलो। और वहीं अगर आप ब्लैक कलर में देखेंगे तो भाई इतनी ज़्यादा डस्ट दूर से ही चिपकी हुई दिखती है कि पूछो मत। तो ये White Colour का एक बेनिफिट है। अभी भी इसको मैंने गाड़ी को साफ़ कर करके नहीं लाया हूँ। एंड यहाँ पर इतनी ज़्यादा डस्ट नहीं दिख रही, लेकिन पास से अगर मैं अभी हाथ लगाऊंगा तो भाई गाड़ी पे डस्ट है। सो ये एक बेनिफिट होता है White Colour का कि आपको White Colour में ज़्यादा डस्ट चिपकती हुई देखने को नहीं मिलती है। मतलब चिपकती तो हर कलर में, लेकिन इस पर ज़्यादा विजुअल नहीं होती। तो ये थोड़ा सा अच्छा एक इसका बेनिफिट है। सो, तीन बेनिफिट्स की बात कर ली हमने। चौथा बेनिफिट जो कि इसके बाकी बेनिफिट्स में से ही निकल के आता है कि White Colour के कुछ इस तरीके के बेनिफिट होने के कारण ये कलर हमेशा हाई डिमांड्स में रहता है। एंड हाई डिमांड में होने के कारण जब आप गाड़ी को रीसेल करते हो, वापस से बेचते हो अपने पास से, तो इसकी जो एक्चुअल वैल्यू है बाकी कलर्स की, उससे अधिक ही इसकी रीसेल वैल्यू आपको White Colour की देखने को मिल जाती है। सो फोर्थ बेनिफिट ये हो जाता है कि आ, ये कलर White Colour आपको नॉर्मल वैल्यू से अधिक रीसेल वैल्यू देता है। लो मेंटेनेंस करनी पड़ती है आपको, इसमें काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करना नहीं पड़ता है। एंड स्क्रैचेस एंड ये क्या बोलते हैं अपना स्क्रैचेस एंड डेंट्स वगैरह इस वाले कलर में उतना ज़्यादा विजिबल नहीं होते हैं। एंड गाइस एक चीज़ अब भी मुझे video एडिट करते समय याद आई, White Colour का जो बेनिफिट है वो रात के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा होता है। जब आपकी हेडलाइट भले ही लो भी हो तब भी White Colour की गाड़ियाँ आपने नोटिस अगर किया हो तो अधिक विजुअल होती है। वैसे गाड़ी कोई से भी कलर की हो, उसकी जो हेडलाइट्स हैं रेड कलर की होती हैं, रिफ्लेक्टर्स गाड़ी के पीछे लगे होते हैं, उनसे हर गाड़ी विजिबल होती है, लेकिन White Colour की गाड़ी भाई एक अलग सलग ही अंधेरे में देखने को मिल जाती है। तो नाइट में जिनकी रोशनी वगैरह कम हो, आंखों में प्रॉब्लम हो, उनके लिए भी White Colour काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। खुद की गाड़ी भी हो और आप मतलब दूसरों के लिए तो फ़ायदेमंद है। तो हाँ, ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट White Colour का बेनिफिट है। दोस्तों ये थे White Colour के अपने कुछ बेनिफिट्स। एंड अगर आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो White Colour ज़रूर चूज़ करिएगा। एक चीज़ आप ध्यान में रखिए, जब भी आप रोड पर चलें, आपने अभी तक नोटिस किया नहीं किया I don't know, लेकिन 50 टू 60 परसेंट या उससे ज़्यादा ही परसेंट आपको गाड़ियाँ White Colour की देखने को मिलेंगी भाई। क्यों? क्योंकि इन्हीं सारे बेनिफिट्स के कारण। तो ये भी अपने आप में एक बेनिफिट है कि भाई कहीं ना कहीं हायर डिमांड में ये वाला कलर बेनिफिट बेनिफिशियल है एंड हायर डिमांड में रहता है। तो ठीक है, एवरग्रीन कलर है भाई White Colour, और देखने में अपने आप में अलग ही एक माइंड में पीस जो है, शांति आपको White Colour देगा। सो, ये कुछ चीज़ें थी। पर्सनली मुझे White Colour काफ़ी ज़्यादा पसंद है। आपको भी अगर White Colour की गाड़ियाँ अच्छी लगती हैं तो कमेंट डाउन करें एंड कैसा लगा video ज़रूर बताइएगा। video अगर पसंद आए तो आप video को लाइक करिएगा एंड चैनल पर अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाकी भाई ज़्यादा घूमना फिरना हो नहीं पा रहा है, आजकल लॉकडाउन जैसी स्थिति चल रही है, उस कारण कम videos देखने को मिल रही होंगी, लेकिन कोई बात नहीं, जैसे ही मतलब वापस सब कुछ नॉर्मल होता है तो प्रॉपर कंटिन्यू video आएगी डेली। मिलता हूँ आपसे अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।